नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को सेट किया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो लाइव मार्केट चल रहा है, करंट मार्केट गोल्ड ट्रेड कर रहा है 48,495 पे। इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं और हमारा आगे का क्या व्यू है, हमें किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए, बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ हम देख रहे हैं कि मार्केट की ओपनिंग हुई थी और ओपनिंग से ही उसमें एक थोड़ी सी स्ट्रेंथ देखने को मिली थी। मार्केट ने काफ़ी ऊपर के 48,800 का एक प्राइस टच करा और वहाँ से लगातार हम देख रहे हैं कि बहुत ही डल ट्रेडिंग के साथ साथ एक सेलिंग प्रेशर हमें मार्केट में कंटिन्यूसली नज़र आया, जिसमें अभी करंट प्राइस 48,500 से भी नीचे आ चुके हैं। बिल्कुल अपने लोएस्ट लेवल पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। आ, ये बात सिर्फ कॉमेक्स की नहीं, वो MCX की नहीं है, कॉमेक्स में भी इसी तरीके का एक ट्रेंड हम देख रहे हैं। वहाँ पर 1810 के अराउंड मार्केट कल पूरे दिन ट्रेड करता रहा, कभी थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे, और 1800 के एक मेजर साइकोलॉजिकल और ब्रेकडाउन लेवल को उसने नीचे में ब्रेक नहीं किया और उसी के ऊपर सस्टेन करता रहा। ऊपर में भी जाने के कोई साइन नहीं है, नीचे में उस सपोर्ट को अभी मेंटेन करके चल रहा है। आ, किस तरीके से आगे मार्केट ट्रेड करने वाला है, यहाँ पर जो इसका एक लो लगा हुआ है 48,390 का, वो हम देखते हैं कि वो ब्रेक होगा आज या नहीं होगा, जिसके आज भी चांसेस लग रहे हैं। सिर्फ एक चीज़ जो मेजर कंसर्न हम देख रहे हैं पिछले आ, मतलब जो कल के सेशन में हमने देखी, वो है यूएस मार्केट का क्लोज होना। वहाँ पर थोड़ी आ, मतलब आ, जो ट्रेडर्स हैं वो एक्टिव नहीं हैं, तो उसका उसकी वजह से हमें यूएस मार्केट में मतलब कॉमेक्स में और MCX में थोड़ी सी डल ट्रेडिंग देखने को मिल रही है। तो अभी देखते हैं आगे का किस तरीके का ट्रेंड रहता है। स्टॉप लॉस और ट्रेंड ये दोनों के दोनों वही रहेंगे, इनमें कोई चेंज नहीं है। जो लेवल्स हैं टेक्निकल लेवल्स वो भी वही रहेंगे। देखते हैं अभी आगे किस तरीके का ट्रेंड रहता है। चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे और समझने की कोशिश करते हैं कि क्या व्यू हमें आगे नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम बात करें, मार्केट में एक क्रैश आया था, काफ़ी नीचे के लेवल्स हमें देखने को मिले और उसके बाद से मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज में ट्रेड कर रहा है, जिसमें अगर हम बिल्कुल अभी करंट सिनेरियो की बात करें, ये एक डाउनसाइड साइन है और ये डॉटेड लाइन इसका करंट प्राइस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल इस रेंज के बीच में अभी ये ट्रेड कर रहा है। इस रेंज को ब्रेक करते ही मार्केट फर्दर और नेक्स्ट लेवल की तरफ जाने लग जाएगा, जिसमें 47,900 इसका नेक्स्ट मेजर सपोर्ट लेवल है वो भी ब्रेक हो जाएगा और उसके नीचे अगर आज क्लोजिंग हो गई किसी भी रीज़न से, उसके नीचे क्लोजिंग होने का आप ये मतलब समझ सकते हैं कि आने वाले दिनों में गोल्ड में बहुत ज़बरदस्त करेक्शन आपको देखने को मिल सकती है। तो वो एक थोड़ा मतलब, और ये करेक्शन ऐसा नहीं कह रहा मैं कि ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड एक डाउन साइड हमें देखने को मिलेगी, पर मार्केट जो है वो एक डाउन साइड का व्यू बना के रखेगा। जो भी कोई अगर अप साइड आती है, अप ट्रेंड आता है मार्केट में, तो वो मार्केट के लिए सस्टेन करना वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं आवरली कैंडल्स पे कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ थोड़ा सा नेट स्लो है। यहाँ अगर हम देखें मार्केट में एक डाउन साइड, उसके बाद थोड़ी सी स्ट्रेंथ के साथ मार्केट ने नीचे का कर्व कंटिन्यू रखा और अभी आप हम देख रहे हैं कि ये इस जोन में एंटर कर रहा है, एंटर करा हुआ है और अभी यहाँ कंसोलिडेट कर रहा है। करंट प्राइस है forty eight thousand four hundred eighty five. Selling pressure continue है। कल हमने देखा कि इसने अपना प्रीवियस हाई ब्रेक नहीं करा था और 48,800 का एक हाई लगा के मार्केट उसी दो सौ रुपये की रेंज में स्ट्रगल करता रहा था पूरे दिन। एंड होते होते उसने एक डाउन साइड में एक ब्रेकडाउन दिखाया, पर नीचे का जो इसका एक रिसेंट लो लगा हुआ है वो भी ब्रेक होने से रह रहा है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर हम अपना एक पूरा ओवरव्यू देखें गोल्ड का चार घंटे एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, तो आपको कंटिन्यूसली एक डाउन साइड नज़र आएगी। परेशानी कहाँ होती है जब इस तरीके का एक ट्रेंड आ जाता है। आप अगर एक ट्रेंड देखेंगे यहाँ तक का, ठीक है, तो आपको लगेगा कि मार्केट में एक स्ट्रेंथ बन सकती है। तो उन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा देखते हुए हम थोड़ा लेवल्स पे नज़र रखते हैं कि हमें किस तरीके से ट्रेड लेना चाहिए। देखिए, एक घंटे तक के टाइम फ्रेम पे हम थोड़ा सा इंट्राडे कंसेप्ट को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। उससे बड़े टाइम फ्रेम पे, जैसे दो घंटे का टाइम फ्रेम मैं नहीं लेता हूँ, ये आपने मेरे सारे वीडियोस में देखा होगा, तो वहाँ पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन ज़्यादा क्रिएट होनी शुरू हो जाती है। मेरा अपना मानना है, मुझे मतलब किसी ने ऐसा नहीं कि कहा हो, पर मेरा खुद का मानना है कि दो घंटे के टाइम फ्रेम पे थोड़ी कन्फ्यूजन ज़्यादा क्रिएट होती है। ये सारी चीज़ें आप चार्ट्स अगर एनालाइज करते रहेंगे तो आपको समझ में आने लगेंगी। आइए चलते हैं अब चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर मार्केट में एक करेक्शन आई थी, थोड़ी सी एक उसने स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करी, ऊपर के लेवल्स पे जाता गया मार्केट और यहाँ के बाद एक स्ट्रेट डाउन साइड। और अभी हम देख रहे हैं कि मार्केट में ये एक बहुत छोटी रेंज बन चुकी है, डाउन साइड नीचे की तरफ मार्केट जा रहा है, कहीं कोई स्टॉपेज नहीं है। इतना ज़रूर है कि एक बहुत छोटी सी रेंज में मार्केट ट्रेड कर रहा है, जिसमें हम, हमें सिर्फ पेशेंस की ज़रूरत होती है कि अभी मार्केट आगे गिर रहा है या नहीं गिर रहा है या फिर यहाँ से बढ़ तो नहीं जाएगा। देखिए ये जो खतरा है ना हमारे दिमाग में, वो चाहे हम कोई भी पोजीशन लेंगे हमारे दिमाग में बना रहेगा कि हमने अगर सेलिंग की पोजीशन ली तो हमें बाइंग का एक ख़तरा लग, लगता रहेगा, हमने बाइंग की पोजीशन ली तो सेलिंग का ख़तरा लगता रहेगा। तो ये सिर्फ एक साइकोलॉजी होती है कि आप जो ट्रेड लेंगे उसके अगेंस्ट के सारे थॉट्स आपके माइंड में घूमते चले जाएंगे। सिर्फ एक ही चीज़ है, ट्रेड लिया, आप एंटर कीजिए, आप अपना स्टॉप लॉस लगाइए, जो सही लगता हो वहाँ पर स्टॉप लॉस लगाइए और एक सफिशिएंट लेवल पे आप टारगेट लेके आप एग्जिट कर जाइए, ठीक है। इस तरीके से ही आप अगर ट्रेड करेंगे तो ही आपके लिए सबसे ज़्यादा सही रहेगा, माइंड भी डिस्टर्ब नहीं होगा और आप बहुत ईजिली आप अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते चले जाएंगे। तो यहाँ भी बहुत एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि अगर मैं छोटे से छोटा एक टाइम फ्रेम भी देख रहा हूँ तो ये एक इस बैंड के ये दो अपर बैंड और लोअर बैंड आप समझ सकते हैं, जब तक इस अपर बैंड को ये ब्रेक नहीं करता मार्केट एटलीस्ट तब तक, ये तो आप भी मानेंगे कि तब तक मार्केट में कोई स्ट्रेंथ नहीं बन सकती। तो ये बहुत छोटी सी चीज़ है, आप भी समझ सकते हैं इसे। थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट रिएक्ट कर रहा है। यहाँ अगर हम देखें मार्केट में एक स्ट्रेंथ बन रही थी, ऊपर के लेवल्स पे कंटिन्यूसली मार्केट जा रहा था, यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेशन अपसाइड डाउनसाइड और अभी करंटली बिल्कुल अपने लोएस्ट पॉइंट पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। और जिस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ वो यहाँ पर है, आ, इस लाइन पे, इसके नीचे मार्केट का क्लोज होना, एक सेकेंड एक सेकेंड मैं शायद, हाँ ठीक है, यहीं पर इस लाइन के नीचे क्लोज होना, ये लाइन आप समझ सकते हैं forty seven thousand nine hundred, ठीक है। इसके नीचे आज अगर क्लोजिंग हो जाती है तो मार्केट का आगे का व्यू भी बहुत निगेटिव हो जाएगा। ये इसका आप ये समझ सकते हैं कि बिल्कुल लास्ट सपोर्ट लेवल है, इसके बाद मार्केट कहाँ तक जाता है कहाँ तक नहीं वो नहीं कह सकते, पर कम से कम एक चीज़ कंफर्म रहेगी कि मार्केट में जो अपसाइड के जो चांसेस थे वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। तो बहुत ही मेजर सपोर्ट लेवल के आसपास अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। एक डाउन साइड अगर इसमें एक करेक्शन आती है, एक स्ट्रेट डाउन साइड अगर आती है, उसके बाद अगर मार्केट में कोई भी रिकवरी आती है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी। ये ज़रूर है कि आप इंट्राडे में जो भी ट्रेड लेते हैं वो थोड़ा ध्यान से लीजिए कि मार्केट में रिकवरी आ रही है तो आप उसमें फंसे ना रहें, उसमें आप इंट्राडे बेसिस पे मार्केट जब ऊपर चला जाएगा तो वहाँ पर आप सेलिंग के लिए सोचें ज़रा सा भी टर्न करते हुए। तो आइए चलते हैं हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ सबसे पहली चीज़ कि अगर आप सेलिंग कर रहे हैं तो forty eight thousand seven hundred one ये प्राइस यहाँ पर है।
इस, इसका ब्रेक होना थोड़ा सा मुश्किल है। देखिए जब मार्केट बहुत छोटी रेंज में होता है तो हमें करना क्या चाहिए? ये गलती वैसे, गलती नहीं कहूँगा, कल मार्केट इतना डल था तो मार्केट ने उस तरीके से रिएक्ट ही नहीं करा। एक स्टॉप लॉस था 761 का, तो फिर री एंट्री ली वो इवनिंग सेशन में, उसके बाद मार्केट में डल ट्रेडिंग कंटिन्यू रही थी, पर जो डायरेक्शन थी मार्केट की वो नीचे ही थी, तो वो अभी उसमें हम बने हुए हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। यहाँ के ऊपर 48,701 के ऊपर, ठीक है, एक ये प्राइस है, इसके जस्ट ऊपर फिर ये वाला प्राइस है 48,800, तो ये इस रेंज में इसे एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिल सकता है। अदरवाइज वैसे तो ऊपर आना ही थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, पर अगर इसको ब्रेक कर देता है मार्केट तो मार्केट में मेरे हिसाब से तेज़ी भी काफ़ी स्पीड से आ सकती है अगर 48,800 को ब्रेक करता है तो, ठीक है। पर लेवल ये नहीं है, एक और रेजिस्टेंस है इसके ऊपर यहाँ पर इस रेंज में। ये कौन से प्राइस हैं? ये हैं 48,880 से लेके 48,920 के बीच में। ये इसका आप ये समझ सकते हैं कि लास्ट रेजिस्टेंस लेवल है। अगर ये प्राइस भी ब्रेक हो जाता है तो आप यहाँ से यहाँ तक इसमें लगातार एक के बाद एक रेजिस्टेंस लेवल है जो बहुत ही छोटे-छोटे टाइम मतलब मार्जिन पे हैं। तो अगर आप सेलिंग करते हैं वो आप थोड़ा सा डिसाइड करके रखेंगे कि कहाँ पर कौन से लेवल आपको ठीक लग रहा है। सबसे पहला 48,701, क्योंकि मार्केट इतनी नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा है, जो भी लेवल्स हैं वो काफ़ी नीचे अभी बने हुए हैं। पहली चीज़ के 701 का ही ब्रेक होना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, यहाँ से 200 पॉइंट ऊपर आना ऐसे मार्केट में जब मार्केट में ट्रेड होना ही काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लग रहा है, उसके बाद इस रेंज को ब्रेक करना वो और भी ज़्यादा मुश्किल है। व्यू डाउन साइड का है, या आप इस तरीके से आप ट्रेड ले सकते हैं कि मार्केट में जब 390 का ये वाला लेवल ब्रेक होगा तब आप उसमें एंट्री लेंगे, मतलब 400 के नीचे, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सेफ रहेगा। और उसके बाद मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एक स्ट्रेट डाउन साइड आपको देखने को मिलेगी जिसमें आप आधी पोजीशन से बहुत जल्दी आप निकल सकते हैं और बाकी की जो बची हुई पोजीशन है उसमें आप अगर स्टॉप लॉस ट्रेल करके आप बने रहेंगे तो वो एक अच्छा आपको प्रॉफिट दे पाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये मैंने लेवल्स बताए। इसके ऊपर जो रिवर्सल का लेवल है वो है 49,500। इसे मार्केट ब्रेक करेगा तो मार्केट में एक रिवर्सल आ जाएगा। ये लाइन आप यहाँ कहीं समझ सकते हैं, ठीक है। और एक फाइनल लेवल है यहाँ पर, सारे लेवल्स बहुत नीचे आ गए हैं, 51,050।
ये सारे लेवल्स हैं। इसके ऊपर 51,000 के ऊपर बिल्कुल फ्रीली मार्केट जा पाएगा और कहीं कोई परेशानी, कोई टेंशन कुछ नहीं। तो ये कुछ लेवल्स हैं। सबसे पहला 48,701, ये आप ध्यान रखिए, मार्केट का व्यू डाउन साइड है। और इसके बाद जो लास्ट इंट्राडे में एक रेजिस्टेंस लेवल है वो है 48,920। ये भी ब्रेक हो जाता है मार्केट में, फिर अपसाइड के लिए स्पेस काफ़ी मिल जाएगा 49,500 तक। तो अगर आपकी कोई भी सेलिंग की पोजीशन है तो उसमें फाइनल स्टॉप लॉस आप ये वाला लगा के रखिए, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।